नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की नियूरोकेम एंटी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Neurocam anti-tablet को कैसे लेना चाहिए और Neurocam anti-tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Neurocam anti-tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Neurocam anti एक brand name है Neurocam anti-tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Neurochem Anti-Tablet के अंदर सौल्ट कमपोजिशन प्रेगाबेलिन 75 mg और 9 ट्रिप्टीलिन 10 mg होता है Neurochem Anti-Tablet का उप्योग नियूरोपैथिक दर्ध को ठीक करने के लिए किया जाता है Neuropeithik दर्ध का मतलब होता है नसो का दर्ध Neuropeithik दर्ध होने पर बहुत तेज दर्ध होना, जलन होना, सुईया चुबने जैसी समवेधना होना, हातों वपैरों का सुन्न पढ़ जाना, मास पेशियों में कमजोरी होना और बिजली के करन्ट की तरह जटके के साथ दर्ध होना आधी लक्षन Neuropeithik दर्ध होने पर हो सकत और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर Neuropeithik दर्ध होने का जोखिम अधिक हो जाता है, इसके अलावा Fibromyalgia होने पर भी Neurochem Anti-Tablet का उप्योग किया जाता है, Fibromyalgia होने पर पुरे शरीर में दर्ध होने लग जाता है, और शरीर में ठकान रहने की समस्या हो सकती है, इसके अलावा Neurochem Anti-Tablet मिर्गी और दोरों को भी कंच्रोल करने में मदद करती है, जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दोरे आते हैं, ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्तर अन्य दवाओं के साथ Neurochem Anti-Tablet को लेने की सला दे सकता है, इसके अलावा कमर में दर्ध होने रीड की हड़ी में कोई चोट लगने पर और डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर भी डॉक्तर Neurochem Anti-Tablet को लेने की सला दे सकता है, साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Neurochem Anti-Tablet की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, ल चक्राना, कब्स होना, मुँ में सुखापन होना, ध्यान लगाने में परेशानी होना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, घबराहट होना, ब्लड प्रेशर कम होना, हाथों वपैरों में सूजन होना, आखों से धुंदला दिखाई देना, पसीना अधिक आना और शरी नूरोकेम एंटी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर नियूरोकेम एंटी टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। नियूरोकेम एंटी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नियूरोकेम एंटी टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि नियूरोकेम एंटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। नियूरोकेम एंटी टैबलेट के साथ अंगूर, अंगूर का जूस या खटे फलो के जूस का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि नियूरोकेम एंटी टैबलेट के साथ खटे फलों का सेवन करने की वज़़ से unwanted side effects हो सकते हैं नियूरोकेम एंटी टैबलेट की वज़़ से तवचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेधन शील हो जाती है जिसकी वज़स से संबन होने का जोखिम अधिक हो जाता है इसलिए आपको तेज धूप में बाहर जाने से बचना चाहिए अगर आपको किसी कारणवर्ष धूप में जाना भी पड़ता है तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रयोग कर सकते है नियूरोकेम एंटी टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग और ऐसी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है क्योंकि नियूरोकेम एंटी टैबलेट को लेने के बाद नीन अधिक आ सकती है Neurochem Anti-Tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि Neurochem Anti-Tablet के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से नीन आने की समस्या ज्यादा गमभीर हो सकती है और सीरियस साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर निूरोकेम एंटी टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना निूरोकेम एंटी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए निूरोकेम एंटी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर recommended नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका निूरोकेम एंटी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं।